What's up guys, welcome back once again. So दोस्तों, आज की कहानी जो एक्सप्लेन करने जा रहे हैं उसका नाम है स्लेंडर मैन। तो कहानी शुरू होती है मियामी नाम के शहर से, जहां पे हम कॉलेज गर्ल्स के ग्रुप को देखते हैं, जिनमें लड़कियों के नाम थे रेन, कैटी, हेलन और क्लोई। अब ये चारों कॉलेज में आए लड़कों के ग्रुप के साथ बातें करते हैं। उसी ग्रुप में हैली को एक लड़का पसंद भी आ जाता है। इसके बाद चारों लड़कियां प्लान बनाती है कि आज रात हम लोग कॉलेज ऑफ होने के बाद कैटी के घर पे एंजॉय करेंगे। अब रात होते ही सब एक एक करके केटी के घर पे पहुंचने लगते हैं, लेकिन हैली की बहन कहती है कि उसे भी साथ जाना है, पर वो साथ ले जाने से मना कर देती है। कुछ देर बाद हम चारों लड़कियों को साथ में देखते हैं। अब जहां चार दोस्त इकट्ठा हो वहां खुराफाती बातें और आइडियाज तो आने बनते हैं। यहाँ भी कुछ ऐसा ही होने वाला था, पर ये इनके लिए कितनी बड़ी मुसीबत बन जाएगा शायद इन्हें इस बात का जरा भी अंदाजा नहीं था। क्लोई एक इंसान या फिर एक शैतान के बारे में सबको बताना शुरू करती है, जिसके बारे में उसे उसकी नानी ने बताया था, जिसका नाम था स्लेंडर मैन। पर वो क्या करता था और कहाँ से आता था ये उसे नहीं पता था। कैटी कहती है कि क्यों ना हम इसके बारे में और इंटरनेट पर सर्च करें। वेल, अब सभी स्लेंडर मैन के बारे में गूगल पर सर्च करते हैं, जिसमें उन्हें कुछ ऐसी बातें जानने को मिलती है जो शायद उन्होंने एक्सपेक्ट नहीं करी थी। ये स्लेंडर मैन एक सात फुट से ज्यादा लंबा का इंसान है, जिसका कोई भी फेस नहीं है, और उसका काम था छोटे बच्चों को उठाकर अपनी दुनिया में ले जाना, क्योंकि वो एक इनोसेंट सोल होते हैं। लेकिन कुछ को वो ले जाने के बाद छोड़ देता था और उनकी पूरी लाइफ बर्बाद हो जाती थी। लेकिन पिछले कुछ सालों से वो गायब है, उसका कुछ भी पता नहीं है। अब वो सब ऐसा क्यों कर रहा था ये किसी को भी पता नहीं था। पर यहाँ कैटी एक वीडियो देखती है जिसमें बताया जा रहा था कि असल में स्लेंडर मैन को कैसे बुलाया जाए। अब वो इस वीडियो को प्ले करती है जिसमें लिखा था कि उसे बुलाने के लिए आपको तीन चीजें करनी होंगी। पहली बेल रिंग होने पर आपको अपनी आंखें बंद करनी होगी, दूसरी बेल रिंग होने पर आपको अपने अंदर जो कुछ भी चल रहा है उसे भूल कर बस ध्यान लगाना होगा, और तीसरी बेल बजते ही आपको अपनी आंखें खोल लेनी होगी। अब सारे सेम ऐसा ही करते हैं, जिसके बाद हम उस लैपटॉप स्क्रीन पे कुछ इल्यूमिनाटी की पिक्चर्स देखते हैं, जैसे कि वो हमें कुछ बताना चाह रहे हो। तभी वीडियो खत्म हो जाती है और सब कहते हैं कि क्या बेकार वीडियो थी। लेकिन कहीं ना कहीं उनके अंदर एक डर सा बैठ गया था कि कहीं स्लेंडर मैन सच में ना आ जाए। अब आपको क्या लगता है कि वो आएगा या नहीं, नीचे comment करके जरूर बताएगा। सीन शिफ्ट होके पहुंचता है हैली पर, जो किसी अजीब सी जगह पे खड़ी हुई है। उसके आसपास बहुत बड़े बड़े पेड़ है, पर उसकी नज़र एक पेड़ पर जाकर अटक जाती है और तभी उसके सामने से कोई भयानक सी चीज़ आती है जिससे कि उसकी आंख खुल जाती है। जी हाँ दोस्तों, ये एक सपना था। अब कुछ देर बाद सारे कॉलेज स्टूडेंट को एक हिस्टोरिकल प्लेस पर ले जाया जाता है, जहाँ पे कैटी रेन से पूछती है कि क्या तुम्हें भी कोई बुरे सपने आते हैं। तो वो कहती है कि मुझे क्या हर किसी को आते हैं, मुझे लगता है कि शायद तुमने कल एक बुरा सपना आया था। लेकिन वो कुछ जवाब नहीं देती और सब लोग आगे बढ़ जाते हैं। लेकिन केटी वहीं रुककर जंगलों की तरफ अजीब तरह से देखने लगती है। अब हैली उसे अपने साथ चलने को कहती है, पर उसकी तो उन पेड़ों से नजर ही नहीं हट रही होती है। ऐसा लग रहा था कि जैसे वो खुद के पास बुला रहे हो। अब कुछ समय के बाद अंधेरा हो जाता है और यहाँ हमें पता चलता है कि केटी गायब हो चुकी है, वो भी बहुत ही अजीब तरीके से।
जिसके बारे में किसी को पता नहीं चला है। कुछ देर बाद पुलिस आती है जो सबको अपने घर भेज देती है और कैटी को ढूंढना शुरू कर देती है। और यहाँ हेली की बहन उसे पूछती है कि अगर तुम्हें केटी के बारे में कुछ पता है तो तुम मुझे बता सकती हो, पर उसे तो कुछ पता ही नहीं था। अब इसी दौरान डोर बेल रिंग होती है, लेकिन दोस्तों हेली की मॉम डैड तो सुबह आएंगे, तो डोर पर कौन है? वो पूछती है कि वहाँ कौन है, लेकिन सामने से कोई भी जवाब नहीं आता। दोनों बहुत ही डरे हुए थे, लेकिन तभी बाहर से आवाज़ आती है कि केटी तुम यहाँ पर हो। और तब हेली गेट खोलती है तो वहाँ केटी के डैड थे जो अचानक से उसका गला पकड़ लेते हैं और बार बार एक ही चीज़ बोलते हैं कि तुमने केटी को कहाँ छुपा के रखा हुआ है। हेली चिल्लाने लगती है, जिसके बाद शोर से उसके पड़ोसी फौरन पुलिस को बुलाते हैं जो केटी के डैड को यहाँ से ले जाते हैं। लेकिन यहाँ उनका भी एक ही सवाल था कि उनकी बेटी अचानक से कैसे गायब हो सकती है, क्या ज़मीन उसे खा गई या फिर आसमान निकल गया। अब नेक्स्ट डे कॉलेज में हेली रात के हुए इंसिडेंट को अपने दोस्तों के साथ शेयर करती है। तो रेन कहती है कि क्या तुम्हें लगता है कि स्लेंडर मैन की वजह से ये सब हो रहा है, जिसकी वीडियो हमने कल देखी थी? लेकिन क्लोई इस बात से इनकार कर देती है। लेकिन सोचने वाली बात ये थी कि उसके बाद बुरे सपने तो सबको ही आए थे, जिसे देखते हुए रेन कहती है कि उस दिन के बाद से हमें कुछ ना कुछ महसूस किया है, झूठ मत बोलो, आखिर केटी हमारी दोस्त थी, हमें उसे ढूंढना ही होगा। अब रात होने पे तीनों केटी के घर पहुंचते हैं, जहां उन्हें उसका रूम चेक करना था जिसे कुछ पता चल सके, लेकिन उससे पहले उसके डैड को संभालना होगा, जिसकी जिम्मेदारी रेन ले लेती है। वो उसके डैड के साथ बातें करती है कि तब तक वो दोनों उसके रूम में पहुंच जाते हैं, जहां उन्हें उसका लैपटॉप मिलता है। उसके साथ उन्हें केटी की बनाई कुछ अजीब चीजें मिलती है, जिसमें एक पेड़ एक बच्ची को खा रहा था, जिसके साथ ही बहुत ही अजीब सी चीजें देखने को मिलती है। उसके साथ वो तीनों उसकी सर्च हिस्ट्री भी चेक करते हैं, जहां उन्हें कुछ वीडियोस मिलती है। एक वीडियो हम देखते हैं कि दो छोटी बच्ची खेल रही हैं, पर दूर कहीं एक लंबी सी परछाई उन्हें देख रही होती है। दूसरी वीडियो में एक बच्चा रात में अपने दोस्तों के साथ खेल रहा है कि तभी उसे वही परछाई दोबारा दिखती है। ये सब उन तीनों के लिए बहुत ही कंफ्यूजिंग होता है कि तभी उन्हें एक अली कैट नाम की लड़की की चैट मिलती है, जिसे केटी अपने साथ हुए चीज़ों के बारे में शेयर कर रही थी। उसे उसने वीडियो भी सेंड करी थी गायब होने से एक दिन पहले, जिसमें वो शायद किसी जंगल में थी। तभी उसे कुछ दिख जाता है जिससे वो बहुत ही ज़्यादा डर जाती है। हम एक और चीज़ नोटिस करते हैं कि जब ये तीनों लैपटॉप देख रहे होते हैं तभी इनके पीछे एक लंबी सी परछाई इन्हें देख रही थी, तो हो सकता है कि यही स्लेंडर मैन हो। अब सभी लोगों के जाने के बाद रेन एक बार फिर से लैपटॉप को खोलती है कुछ और देखने के लिए, तभी उसे उस यूज़र का एक बार फिर से मैसेज आता है, जिसके बाद वो उसे बात करना शुरू कर देती है। वो उसे केटी को ढूंढने में उन लोगों की मदद करने को कहती है, तो वो यूज़र उसकी बातें मान जाती है, पर उसके लिए उन्हें वही सब करना होगा जो वो कहेगी। अब नेक्स्ट डे रेन कॉलेज जाके अपने दोस्तों को कल वाली चैट के बारे में बताती है, पर कोई उसकी बातों पर यकीन नहीं करता और सबको यही लगता था कि वो मे बी कोई फेक प्रोफाइल हो सकती। लेकिन उन्हें कैसे भी करके केटी को ढूंढना था। इसके लिए रेन कहती है कि हमें उसकी बात माननी होगी, हमारे पास कोई और ऑप्शन नहीं है। और उसने कहा है कि आज रात हम लोग जंगल जाएंगे जहां पे हम सेम वही चीज़ करेंगे जो हमने पहले दिन उस वीडियो को देखते टाइम करी थी। और हाँ, उसने एक और बात बोली है, हम तीनों को अपनी सबसे कीमती चीज़ वहाँ रख देनी होगी।
अब रात हो जाती है और तीनों पीछे वाले जंगल में घुस जाते हैं, पर वो ज़्यादा डीप नहीं जाते। इसके बाद तीनों एक एक करके अपनी सबसे करीबी चीज़ रखने लगते हैं। अब रेन अपनी एक पोएट्री रखती है जो उसने फाइव क्लास में बनाई थी। अब हैली एक हैट रखती है जो उसकी ग्रैंड मदर ने उसे आखिरी निशानी दी थी। वहीं क्लोई अपने डैड और खुद की आखिरी फोटो रखती है और फिर सब अपनी आंखों पर पट्टी बांध लेते हैं। अब यहाँ सेम वैसे ही तीन बार बेल रिंग होती है जिसके सुनकर उनको अपनी आंख खोलनी थी, पर जैसे ही तीसरी बेल रिंग होती है क्लोई के साथ एक गलती हो जाती है। उसके आसपास का मौसम चेंज होने लगता और उसे ऐसा महसूस हो रहा था कि जैसे उसके पीछे कोई खड़ा हुआ है, और वो उस पट्टी को खोल के अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती कर देती है। वो जैसे ही पट्टी खोलती है उसे वही एक लंबी परछाई दिखती है, पर वो इस बार उसके बहुत ही करीब आ चुकी थी और उसे देखकर वो डर कर भागने लगती है। अब रेन और हैली उसे रोकने को कहते हैं, पर जंगल के इतने अंदर वो चली जाती है कि देखते ही देखते वो भी गायब हो जाती है। अब यहाँ ये दोनों परेशान हो जाते हैं कि पहले ही वो एक दोस्त को खो चुके हैं, अब दूसरी भी गायब हो चुकी है। लेकिन तभी यहाँ एक बहुत ही अजीब चीज़ होती है, अचानक से पता नहीं कहाँ से क्लोई दोनों के सामने आकर खड़ी हो जाती है। जब उसे पूछा जाता है कि वो कहाँ चली गई थी तो उसका जवाब था कि मेरा एक जूता खो गया था जिसे ढूंढने के लिए मैं गई थी। अब यहाँ क्लोई के चेहरे से साफ साफ पता चल रहा था कि कुछ सेकंड पहले उसने कुछ ऐसा देखा है जिससे वो बहुत ही ज्यादा डर गई है। इसके बाद तीनों फौरन अपने घर चले जाते हैं, पर यहाँ से अब उल्टा क्लोई के लिए मुसीबतें शुरू हो जाती है। हैली को एक बार फिर सपना आता है, पर इस बारी वो कुछ अजीब नहीं बल्कि कैटी को देखती है जिसके साथ वो अच्छा टाइम स्पेंड कर रही। वहीं दूसरी तरफ क्लोई अपने रूम में आराम से गाने सुन रही थी, लेकिन तभी उसके गाने में से भूतिया आवाज आने लगती है। वो गाने को रोक देती है, लेकिन तभी उसे एक वीडियो कॉल आती है जिसमें एक आदमी उसके घर के बाहर ही खड़ा हुआ था और अगले पल ही वो उसके रूम के करीब आने लगता है। अब ये देखकर वो घबरा जाती है और रूम के बाहर जाने लगती है, लेकिन इसी समय एक हाथ आकर उसका गला पकड़ लेता है। लेकिन दोस्तों जब ये चीज़ वो शीशे में देखती है तो उसे पता चलता है कि उसने खुद का ही गला पकड़ रखा है और उसकी चीख के साथ ये सीन यहीं खत्म हो जाता है। वेल अब इसी तरह से तीन दिन बीत जाते हैं और उसके दोस्तों को पता चलता है कि क्लोई स्कूल नहीं आ रही है। टॉम यही बात उसके दोस्तों से पूछता है, पर असल वजह तो उन्हें भी पता नहीं होती है। इसके बाद हम हैली को टॉम के साथ देखते हैं जो उसे आज रात अपने घर पर इनवाइट करता है, जिसके लिए वो हाँ भी कर देती है। लेकिन तभी उसकी नज़र दूर जंगल पर पड़ती है जहाँ पर उसे वही स्लेंडर मैन दिखता है जो उसे खुद की तरफ बुला रहा था। वो थोड़ी देर तक उसी को देखती रहती है, लेकिन फिर वहां से चली जाती है। वहीं रेन स्लेंडर मैन के बारे में कुछ और जानकारी इकट्ठा करती है जिससे उसे पता चल सके कि यह आदमी है कौन और उसकी दोस्त क्यों गायब हो रही है। अब यहाँ उसे एक अबीजो नाम के क्रिएचर के बारे में पता चलता है जिसे द टेकर ऑफ चिल्ड्रन कहा जाता है, और कुछ लोगों का कहना था कि ये बायो इलेक्ट्रिक बीइंग है जो कि सुपर नेचुरल तरीके से बच्चों को ले जा रहे हैं। और इसी बीच उसे एक ऑथर के बारे में भी पता चलता है जिन्होंने इसके बारे में बुक लिखी है। अब वो सीधा लाइब्रेरी पहुंच जाती है उस बुक को ढूंढने के लिए। वो स्लेंडर मैन के बारे में और जान पाती कि तभी वहाँ की लाइट फ्लिकर होने लगती है और यहाँ स्लेंडर मैन आ चुका था।
जो बहुत ही लंबा है, पर उसकी ना तो नाक है और ना ही आंख है, उसका कोई भी फेस नहीं है। अब वो रेन के पीछे पड़ जाता है और जैसे ही वो उसके करीब आता है रेन भी उसकी तरह बनती जा रही थी, लेकिन इसी पल उसे होश आ जाता है और वो वापस अपनी दुनिया में आ जाती है। अब ये सारी कहानी वो जाकर हैली को बताती है, पर उसका कहना था कि ये सब उसका एक वहम। लेकिन रेन बार बार उसे वही बुक दिखा रही थी जिसमें उसने वो सब पढ़ा था और बताती है कि वो बस हमारे दिमाग के साथ खेल रहा है, उसे इंसान के साथ सिंबॉलिक रिलेशन बनाना है और उसे एक होश चाहिए जो कि हम इंसान हैं। हमें जैसे भी करके इसे रोकना पड़ेगा वरना बहुत ही बुरा हो जाएगा। और कहती है कि आज रात हमें क्लोई के घर जाना होगा, तो वो हाँ कर देती है। अब रात होने पे वो दोनों क्लोई के घर पहुंच जाते हैं, लेकिन वो किसी और दुनिया में खोई हुई थी। उसके दोस्त उसके सामने खड़े थे, पर वो बिना पल के झपकाए उसी जंगल की तरफ देखी जा रही थी और इससे साफ पता चल रहा था कि जैसे वो किसी के वश में हो। अब ये देखकर दोनों बहुत डर जाते हैं और वहां से फौरन बाहर आ जाते हैं, पर बीच रास्ते में ही रेन और हैली के बीच में लड़ाई हो जाती है। उसका कहना था कि ये सब बेकार की बातें हैं, हमें इस बारे में पुलिस को बताना चाहिए, पर वो मना कर देती है और गुस्से में उसे छोड़कर टॉम से मिलने चली जाती है, जहां वो दोनों इंटीमेट होते हैं। लेकिन तभी हैली को टॉम में कोई शैतान नजर आता है जिसे वो डर कर उसे पीछे हट जाती है। अब टॉम उसे पूछता है कि आखिर ये सब क्या चल रहा है, तब जाकर हैली उसे सारी सच्चाई बताती है। अब टॉम भी उसी वेबसाइट पर जाने लगता है, पर हैली उसे जाने से मना करती है क्योंकि एक बार उसने अगर वीडियो देख लिया तो स्लेंडर मैन उसके भी पीछे पड़ जाएगा। अब नेक्स्ट डे हम कॉलेज में टॉम के हाथों में कुछ अजीब से निशान देखते हैं। वो बहुत ही अजीब बिहेव कर रहा था और हो सकता है कि उसने भी वो वीडियो देख ली हो और उसके साथ भी बहुत बुरा हो रहा हो। अब उसी रात हम हैली को उसी यूज़र से बात करते हुए देखते हैं। वो किसी भी तरह से इन सब से पीछा छुड़ाना चाहती थी, लेकिन तभी जिस यूज़र से वो बात कर रही होती है उसका अकाउंट टर्मिनेट हो जाता है। इसी दौरान उसे जंगल से कीटी की आवाज़ आती है जो उसे बुला रही थी। वहीं हैली बिना कुछ सोचे समझे बस चलने लग जाती है और देखते ही देखते वो जंगल के इतने अंदर आ चुकी थी कि उसे भी अब स्लेंडर मैन देखने लगा था। पर वो जल्दी से एक पेड़ के पीछे छुप जाती है, लेकिन तब तक दोस्तों बहुत देर हो चुकी थी। वो स्लेंडर मैन उसे पकड़ लेता और इसी समय उसकी आंख खुल जाती है, मतलब कि एक सपना था। अब बेड से उठने के बाद उसके पेट में बहुत ही तेज दर्द होने लगता है। जब वो वॉशरूम जाकर चेक करती है तो उसका पेट बहुत ही ज़्यादा फूल चुका था और उसके पेट के अंदर कोई चीज़ थी जो बाहर आने की कोशिश कर रही थी और देखते ही देखते वो चीज़ बाहर आ जाती है। लेकिन एक बार फिर से ये एक बुरा सपना होता है, मतलब दोस्तों सपने के अंदर एक और सपना। लेकिन इस बारी जब हैली उठती है तो उसे लीजी की आवाज़ आती है जो दर्द से चिल्ला रही थी। उसे फ़ौरन हॉस्पिटल में एडमिट किया जाता है। थोड़ी देर बाद हैली टॉम को मैसेज करके उस वीडियो को ना देखने को कहती है, पर उसका कोई भी रिप्लाई नहीं आता, जिस वजह से वो फ़ोन बंद करके लिजी के रूम तक जाने लगती है। लेकिन यहाँ उसे हॉस्पिटल में कुछ बहुत ही अजीब दिखता है, जैसे कि सारी चीज़ें बहुत ही स्लो हो गई है, पर वो ये सब इग्नोर करके अपनी बहन के रूम तक आ जाती है, जहाँ वो देखती है कि उसे एक सफ़ेद कपड़े से ढक कर रखा हुआ है, जैसे किसी लाश को। उस कपड़े को हटाती है तो लिजी का फेस हिलने लगता है और अचानक से वो उसका हाथ पकड़ लेती है, जिसके बाद हैली पहुंच जाती है उसी जंगल में।
जहाँ वो एक ग्रेव में लेटी हुई थी और उसके हाथ पैर अलग अलग दिशा में थे और इसी बीच वो किसी को चाकू से मार भी रही थी। पर तभी सारे लोग आ जाते हैं और उसे असली दुनिया में लाते हैं। इधर अब लिजी की तबीयत और ज़्यादा खराब होने लग गई थी, उसे आईसीयू में शिफ्ट कराया जाता है, पर जाते जाते वो कहती है कि उसका चेहरा नहीं था, वो बिना चेहरे का था। अब यहाँ हैली समझ जाती है कि ये स्लेंडर मैन की बात हो रही है, लेकिन उसकी बहन को इसके बारे में कैसे पता? वो फ़ौरन घर जाती है और उसका लैपटॉप चेक करती है, जहाँ उसे वही साइट लॉगिन करी हुई मिलती है जो सबसे पहले उन चारों दोस्तों ने देखी थी। मतलब दोस्तों, लिजी ने भी वो वीडियो देख ली है। अब ये देखकर पूरी तरह से वो दंग हो जाती है और उसे एक वीडियो भी मिलती है जिसमें लिजी के साथ रेन भी होती है। असल में ये दोनों उसी जंगल में गए थे जहाँ रेन उसे कहती है कि अपनी सबसे कीमती चीज़ यहाँ रख दो। और वही रिचुअल करने की कोशिश करती है जो उसने पहले किया था। अब ये सारी चीज़ें देखकर वो सीधा रेन के घर पहुंच जाती है, लेकिन वहां तो चीज़ें और ज़्यादा डरावनी थी, अलग थी। चारों तरफ बस स्लेंडर मैन की बहुत सारी फोटोज़ लगी हुई थी और रेन ने उसके बारे में बहुत सारी जानकारी इकट्ठा कर ली थी, लेकिन रेन उसे कहीं दिखाई नहीं दे रही थी। और तभी हैली देखती है कि खिड़की पर कोई खड़ा हुआ है और कोई और नहीं बल्कि रेन होती है जो अपनी जान देने जा रही थी। वो उसे रोकती है और सबसे पहले एक सवाल पूछती है कि तुमने मेरी बहन के साथ ऐसा क्यों किया? तो वो कहती है कि मैं बस उसे बचाना चाहती थी, वो मेरे पास खुद आई थी। और कहती है कि उसे हमारी कीमती चीज़ नहीं बल्कि हम चाहिए, वो हमें लेने आ रहा है। अब इसके आगे वो कुछ और कह पाती कि तब तक उसे कोई वीडियो कॉल कर रहा था सेम क्लोई की तरह, पर इस बारी हैली जाकर गेट बंद कर देती है, लेकिन इससे कोई फायदा नहीं होता है। एक पेड़ की जड़ खिड़की से आकर रेन को खींच कर ले जाती है और वो कुछ नहीं कर पाती है। उसके दिमाग में बस उसकी बहन थी, अब उसे खुद की कुर्बानी देनी होगी तभी ये सब बंद होगा, वरना ये साइकिल ऐसे ही चलती रहेगी। इसलिए वो जंगल में घुस जाती है। तभी उसके सामने एक बड़ा सा पेड़ दिखाई देता है जिसकी जड़ें उसे पकड़ लेती है और देखते ही देखते हैली धीरे धीरे उस पेड़ के अंदर समा जाती है। उधर हम लिजी को देखते हैं जो चिल्लाती है कि हैली मत करो ऐसा, नो। पर अब जो होना था वो हो गया दोस्तों। आखिर में हमें बताया जाता है कि स्लेंडर मैन ये चीज़ कभी ख़त्म नहीं करेगा। जो भी उसे बुलाएगा वो उसे अपने साथ ले जाकर रहेगा। वो बस हमारे दिमाग से खेलता है और वही दिखाता है जो हम देखना चाहते हैं। इसके साथ ये कहानी ही खत्म हो जाती है। तो आपको ये कहानी कैसी लगी नीचे comment करके जरूर बताएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much watching, peace out.